नमस्कार दोस्तों, देखिए आज हम यहाँ पर कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट डिवाइस से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उन सभी क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस कौन से हैं। तो देखिए जो मॉनिटर और प्रिंटर जो हैं ये दोनों ही जो हैं आउटपुट डिवाइसेस हैं, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ में एक्सेस करने के लिए यूज़ की जाने वाली माउस टेक्निक है। तो देखिए ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ पर एक्सेस करने के लिए राइट क्लिकिंग करते हैं तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, डॉट मैट्रिक्स किस उपकरण की किस्म है। तो जो डॉट मैट्रिक्स है वो प्रिंटर का एक टाइप होता है, तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो डॉट मैट्रिक्स है वो प्रिंटर का टाइप होता है। नेक्स्ट देखिए, टैब कुंजी का प्रयोग किस लिए होता है। तो जो टैब कुंजी है उसका यूज हम पैराग्राफ को इंडेंट करने के लिए करते हैं, तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, टेक्स्ट की पंक्ति के आरंभ में जाने के लिए कौन सी कुंजी को दबाते हैं। तो होम की का यूज हम करते हैं, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सर्वाधिक सामान्य इनपुट डिवाइस हैं। तो जो कीबोर्ड और माउस हैं ये दोनों ही जो है सबसे ज़्यादा यूज होने वाले इनपुट डिवाइसेस हैं, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, कीबोर्ड और माउस। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर की समस्त सूचनाएं या आउटपुट देखने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए हमें जो आउटपुट मिलता है जो हम देखने के लिए यूज करते हैं वो मॉनिटर होता है, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो सभी सूचनाएं और आउटपुट देखने के लिए हम किसका यूज करते हैं, मॉनिटर का यूज करते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का माउस है। तो देखिए जो ऑप्टिकल और मैकेनिकल ये दोनों ही माउस के टाइप होते हैं, तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो माउस के टाइप होते हैं ऑप्टिकल माउस और मैकेनिकल माउस। नेक्स्ट देखिए, कीबोर्ड में फंक्शन की संख्या कितनी होती है। तो कीबोर्ड में जो फंक्शन कीज होती हैं उनकी संख्या बारह होती है, तो सी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, में प्रिंटिंग हेड और कागज़ का संपर्क होता है। तो जो इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं उसमें प्रिंटिंग हेड और कागज़ का जो क्या होता है संपर्क होता है, तो बी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट होता है। तो जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हैं उनसे एक स्ट्रोक में केवल एक ही प्रिंट, एक ही अक्षर जो है वो प्रिंट होता है, तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि कौन सा प्रिंटर होता है वो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर।
नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? तो देखिए joystick, magnetic tape, magnetic disc, ये तो स्टोरेज के टाइप हो गए। जो जॉयस्टिक है ये भी एक इनपुट डिवाइस है, लेकिन जो मॉनिटर है वो एक इनपुट डिवाइस यहाँ पर नहीं है। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो मॉनिटर है वो एक इनपुट डिवाइस नहीं है, वो आउटपुट डिवाइस है। उसके अलावा जो joystick, magnetic tape, magnetic disc, ये जो सभी हैं वो इनपुट डिवाइसेस हैं। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर में कीबोर्ड का क्या काम होता है? तो कीबोर्ड का जो काम होता है वो इनपुट करना होता है। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, इनपुट करना। नेक्स्ट देखिए, कीबोर्ड किस प्रकार का डिवाइस है? तो जो कीबोर्ड है वो इनपुट होता है, इनपुट प्रदान करता है, तो इनपुट डिवाइस है। बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो कीबोर्ड है वो एक इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर कीबोर्ड में ऐप से प्रयोग होने वाले फंक्शन बटनों की संख्या कितनी होती है? तो ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है, अभी हमने देखा था जो फंक्शन कीज हैं उनकी संख्या 12 होती है। तो सी ऑप्शन जो है, सॉरी डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि जो फंक्शन कीज हैं उनकी संख्या 12 होती है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन उच्चतम गुणवत्ता वाली आउटपुट जो है वो प्रदान करता है? तो जो प्लॉटर होता है उससे हमें उच्च गुणवत्ता वाले जो हैं आउटपुट प्रदान होते हैं। तो सी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो प्लॉटर हैं वो उच्चतम गुणवत्ता वाली आउटपुट हमें प्रदान करते हैं। नेक्स्ट देखिए, ऑपरेटर के द्वारा किए गए कार्य कंप्यूटर के किस भाग में दिखाई देते हैं? तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा V D U, virtual display unit. तो जो मॉनिटर होता है हमारा उस पर हमें दिखाई देते हैं, तो किस पे दिखाई देते हैं वो? Virtual display unit. B option जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक आउटपुट का माध्यम है? तो देखिए जो स्कैनर, माउस और कीबोर्ड ये तीनों ही इनपुट हैं, इनपुट डिवाइसेस हैं, लेकिन जो प्रिंटर है वो एक आउटपुट डिवाइस है। तो सी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि आउटपुट का जो माध्यम है वो कौन है? प्रिंटर है। नेक्स्ट देखिए, डगलस सी एंजलबेट ने स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी में माउस का आविष्कार कब किया था? तो 1977 में किया था। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अंकीय बोर्ड के माध्यम से कंप्यूटर में इनपुट करने का कौन सा साधन है? तो देखिए जो डिजिटल फॉर्म से कंप्यूटर में इनपुट करने का जो साधन है वो स्कैनर होता है, स्कैन करके हम इनपुट देते हैं। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा स्कैनर। नेक्स्ट देखिए, प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं? तो देखिए प्रिंटर जो है वो दो प्रकार के होते हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, कंप्यूटर में पढ़े जाने वाले अलग अलग लंबाई चौड़ाई की लाइनों वाले कोड को क्या कहते हैं? तो उन्हें बार कोड कहते हैं हम। तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, हम जो भी कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो उसके जो पीछे हैं लाइनें सी खींची होती हैं छोटी बड़ी, तो उनको हम बार कोड कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, लाइन प्रिंटर एक मिनट में कितने चिन्ह छापता है? तो देखिए, जो लाइन प्रिंटर है वो एक मिनट में 200 से 2000 चिन्ह छापते हैं। तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, सबसे ज़्यादा काम में आने वाला करेक्टर प्रिंटर कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा जो काम में आने वाला जो करेक्टर प्रिंटर है वो डॉट मैट्रिक्स है। तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, डॉट मैट्रिक्स। देखिए, यहाँ पर करेक्टर प्रिंटर की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं, जो अक्षर छापते हैं एक एक अक्षर करके, तो सबसे ज़्यादा काम में आने वाला जो है वो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है। नेक्स्ट देखिए, स्कैनर का स्वरूप निम्न में से किस मशीन से मिलता है? तो जो स्कैनर है उसका जो स्वरूप है वो फोटोकॉपियर जो मशीन होती है फोटोकॉपी करने वाली, उससे मिलता है। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर कीबोर्ड में कितने एरो के बटन होते हैं? तो देखिए, जो कीबोर्ड होता है उसमें चार एरो की होती हैं, अप, डाउन, लेफ्ट और राइट। तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा चार। कितनी एरो कीज होती हैं? चार होती हैं। नेक्स्ट देखिए, वर्तमान में चल रहे कीबोर्ड की संख्या रूपी बटनों की संख्या कितनी बार दोहराई गई है? तो वर्तमान में जो न्यूमेरिक कीपैड होता है वो दो बार होता है। तो सुविधा के लिए जो कीबोर्ड में है वो दो जगह में न्यूमेरिक कीपैड मिलता है, एक ऊपर फंक्शन कीज के नीचे होता है और दूसरा राइट साइड में मिलता है। तो दो बार दोहराया गया है, तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, कंप्यूटर में माउस के नीचे रखी स्लेट के आकार की वस्तु को क्या कहते हैं? तो देखिए, जो माउस के नीचे स्लेट के आकार की जो वस्तु रखी होती है उसे हम माउस पैड कहते हैं। तो बी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से आउटपुट डिवाइस कौन सी है? तो देखिए, जो प्रिंटर और मॉनिटर ये दोनों आउटपुट डिवाइस हैं और जो माउस है वो इनपुट डिवाइस है। तो यहाँ पर प्रिंटर और मॉनिटर दोनों ही आउटपुट डिवाइसेस हैं। तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, एक तथा दो दोनों। नेक्स्ट देखिए, डेटा किस रूप में हो सकते हैं? तो देखिए, जो डेटा है वो अलिखित और लिखित दोनों ही रूप में उपलब्ध हो सकता है। तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ए व बी दोनों। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर तथा मानव का संपर्क किसके द्वारा होता है? तो देखिए, कंप्यूटर और मानव का जो संपर्क है वो इनपुट एवं जो आउटपुट डिवाइसेस होते हैं उनके माध्यम से जो है कंप्यूटर तथा मानव का संपर्क होता है। तो ए ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटरों के लिए प्राथमिक आउटपुट डिवाइस कौन सी है? तो देखिए, कंप्यूटर के लिए जो प्राथमिक आउटपुट डिवाइस है वो कीबोर्ड है। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा माउस जैसा कार्य करता है? तो देखिए यहाँ पर जो ट्रैक बॉल है वो एक माउस के जैसे ही कार्य करने वाली इनपुट डिवाइस होती है, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्रैक बॉल। नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? तो देखिए माउस, कीबोर्ड और लाइट पेन ये तीनों ही इनपुट डिवाइस हैं, लेकिन जो वीडियो है ये डिस्प्ले मतलब मॉनिटर हो गया, एक वर्चुअल डिस्प्ले यूनिट जो है इसकी फुल फॉर्म होती है, तो ये एक आउटपुट डिवाइस होती है, डिस्प्ले यूनिट है ये, जबकि माउस, कीबोर्ड और लाइट पेन है ये तीनों ही इनपुट डिवाइस हैं। तो हमें पूछा है कि कौन सी इनपुट डिवाइस नहीं है, तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर आउट राइट आंसर हो जाएगा वी डी यू। नेक्स्ट देखिए, माउस का कौन सा बटन सामान्यतया ओके के लिए उपयोग में लाया जाता है? तो देखिए माउस का जो बायां बटन होता है उसको हम ओके के लिए यूज में करते हैं, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बायां। अगला देखिए, सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर कौन सा है? तो देखिए जो लेजर प्रिंटर है वो सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर होता है, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एलसीडी का पूरा नाम क्या होता है? तो देखिए एलसीडी की जो फुल फॉर्म है वो होती है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर सिस्टम में किसके माध्यम से टेक्स्ट और न्यूमेरिकल डाटा प्रवेश कराने की पद्धति सर्वाधिक सामान्य पद्धति है? तो देखिए कंप्यूटर सिस्टम में जो टेक्स्ट और न्यूमेरिकल डाटा प्रवेश करते हैं वो कीबोर्ड के द्वारा करवाते हैं, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, आउटपुट डिवाइसेस निम्नलिखित संभव बनाते हैं। तो जो आउटपुट डिवाइसेस हैं वो डाटा को देखना या प्रिंट करना ये आउटपुट डिवाइसेस की वजह से ही पॉसिबल होता है, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी की जाती है। तो देखिए डॉक्यूमेंट की जो हार्ड कॉपी है वो प्रिंटर पर प्रिंट की जाती है, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस समूह में केवल इनपुट डिवाइस हैं? तो देखिए पहला देखिए माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर, इसमें जो मॉनिटर है वो इनपुट डिवाइस नहीं है। दूसरा देखिए माउस, कीबोर्ड और प्रिंटर, तो जो प्रिंटर है वो एक इनपुट डिवाइस नहीं है। तीसरा देखिए माउस, कीबोर्ड और प्लॉटर, तो देखिए इसमें जो प्लॉटर है वो एक आउटपुट डिवाइस है। तो तीनों ही ऑप्शन में कोई भी ऐसा नहीं है जिसमें सभी जो हैं वो इनपुट डिवाइसेस हों, तो डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं है जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि पहले में जो मॉनिटर है वो एक आउटपुट डिवाइस है, दूसरे में प्रिंटर आउटपुट डिवाइस है और तीसरे में प्लॉटर एक जो है आउटपुट डिवाइस है। तो किसी भी समूह में केवल इनपुट डिवाइस नहीं है, तो डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में किसमें केवल आउटपुट डिवाइसेस हैं? तो हमें केवल आउटपुट डिवाइसेस देखनी है। तो पहले में देखिए स्कैनर, प्रिंटर और मॉनिटर, इसमें जो स्कैनर है वो इनपुट डिवाइस होती है। दूसरा देखिए कीबोर्ड, प्रिंटर और मॉनिटर, तो दूसरे में जो कीबोर्ड है वो एक इनपुट डिवाइस हो गई। ऐसे ही तीसरे में माउस एक इनपुट डिवाइस है। लेकिन जो फोर्थ ऑप्शन है प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर, ये चारों ही आउटपुट डिवाइसेस हैं। तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर के मेमोरी में डाला गया कोई आंकड़ा या निर्देश जो होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर की मेमोरी में जो डाला गया आंकड़ा या जो निर्देश है उसको हम इनपुट मानते हैं, उसे हम इनपुट मानते हैं। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर के मेमोरी में डाले गए कार्य को प्रदर्शित करता है। तो देखिए जो मेमोरी में डाला गया जो कार्य है वो मॉनिटर पर प्रदर्शित होता है। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, नंबर पैड डायरेक्शनल एरो के रूप में कार्य कराने के लिए आप कौन सी की को दबाते हैं? तो नम लॉक को दबाते हैं। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि यदि हम नंबर पैड को एरो कीज के रूप में यूज़ करना चाहते हैं तो फिर हमें नम लॉक की जो है दबानी पड़ती है। नेक्स्ट देखिए, स्कैनर स्कैन करता है, तो जो स्कैनर है वो पिक्चर और टेक्स्ट दोनों को ही स्कैन करता है। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, से गेम खेलना आसान हो जाता है, तो जॉयस्टिक है उसे हम गेम खेलने के लिए यूज़ करते हैं। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है, तो हार्ड कॉपी क्या है? तो देखिए हार्ड कॉपी भी एक आउटपुट ही है, लेकिन वो एक प्रिंटेड आउटपुट होता है। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कंट्रोल, शिफ्ट और एल्ट ये जो है कौन सी कुंजियाँ होती हैं? तो देखिए कंट्रोल, शिफ्ट और जो एल्ट हैं इनको हम मॉडिफायर कीज कहते हैं या कॉम्बिनेशन कीज भी कहा जाता है। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अधिकांश प्रोडक्ट्स पर प्रिंटेड लाइन के पैटर्न को क्या कहते हैं? तो बारकोड्स कहते हैं। तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि एम आई सी आर में सी का पूरा नाम क्या है? तो देखिए एम आई सी आर की फुल फॉर्म होती है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो जो सी है उसकी, उसका जो नाम है वो करेक्टर होता है। तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि सी से क्या मतलब होता है इसमें, तो करेक्टर होता है। फुल फॉर्म होती है magnetic ink character recognition. Next देखिए, कंप्यूटर प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है? तो देखिए जो प्रिंटर है वो एक आउटपुट डिवाइस होती है। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, इनपुट तथा आउटपुट डिवाइस किसी विशिष्ट कार्य को करने के लिए कौन सी कुंजी दूसरी कुंजी के साथ कॉम्बिनेशन में प्रयुक्त की जाती है? तो देखिए जो इनमें से जो कंट्रोल कीज है उसका यूज करते हैं, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि किसी विशिष्ट कार्य के लिए जो है वो कॉम्बिनेशन कीज के रूप में कंट्रोल कीज को यहाँ पर यूज किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, एक प्रकार के सस्ते कैमरे हैं जो कंप्यूटर के साथ लगे होते हैं और उनका उपयोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, वीडियो चैटिंग और लाइव वेब ब्रॉडकास्ट के लिए जिनका यूज होता है। तो कौन से कैमरे होते हैं? तो देखिए जो वेब कैम्स हैं उनका जो यूज है हम इसके लिए करते हैं, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ओसीआर का पूर्ण रूप क्या है? तो जो ओसीआर की फुल फॉर्म होती है वो होती है ऑप्टिकल करैक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो जो ए ऑप्शन है वो इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ग्राफिकल यूजर एनवायरनमेंट में स्टैंडर्ड पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में कौन सी डिवाइस प्रयोग में लाई जाती है? तो देखिए माउस का यूज किया जाता है, तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? तो देखिए प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर ये तीनों ही आउटपुट डिवाइस हैं, लेकिन जो टच स्क्रीन है वो एक इनपुट डिवाइस है, तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि माउस सामान्यतः एरो के आकार में दिखाई देता है, तो जो पॉइंटर होता है वो हमें एरो की आकार का दिखाई देता है, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि जो माउस पॉइंटर होता है वो हमें एरो या जो तीर होता है उसके आकार का दिखाई देता है। कौन दिखता है वो? Mouse pointer. नेक्स्ट देखिए, व्यक्तिगत कंप्यूटर हेतु सबसे साधारण स्टोरेज डिवाइस उपकरण कौन सा है? तो फ्लॉपी डिस्क ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि व्यक्तिगत कंप्यूटर हेतु सबसे जो साधारण स्टोरेज डिवाइस है वो फ्लॉपी डिस्क होती है। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर के लिए निम्न में से कौन से डिजिटल इनपुट डिवाइसेस या उपकरण है? तो देखिए इनमें जो इनपुट डिवाइस है वो digital cam recorder, microphone, scanner, ये सभी जो हैं वो इनपुट डिवाइसेस हैं, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ये सभी। नेक्स्ट देखिए, देखिए एक विक्रेता क्लर्क चेक आउट काउंटर पर किसी चीज़ का टैग स्कैन कर रहा है, बजाय इसके कि सिस्टम में की इंग करना है, तो वह किसका प्रयोग कर रहा है? तो वह सोर्स डाटा ऑटोमेशन का यूज कर रहा है, तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, उस कुंजी को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर की मेमोरी में सूचना और स्क्रीन करेक्टर को इरेज कर देगी? तो डिलीट कुंजी होती है, तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो डिलीट कुंजी है वो कंप्यूटर की मेमोरी में सूचना और स्क्रीन करेक्टरों को जो है वो डिलीट कर देगी या इरेज कर देगी। नेक्स्ट देखिए, सिलेक्ट या हाईलाइट करने के लिए प्राय किसका प्रयोग किया जाता है? तो देखिए यदि हमें सिलेक्ट करना है या हाईलाइट करना है तो हम जनरली माउस का यूज यहाँ पर करते हैं। तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एक्स के पास अपनी रिपोर्ट को प्रिंट करने के लिए कोई प्रिंटर नहीं है, वह इसे कंप्यूटर पे ले जाना चाहता है क्योंकि वाई के पास प्रिंटर है। तो देखिए एक्स है, उसको कोई रिपोर्ट प्रिंट करनी है लेकिन उसके पास प्रिंटर नहीं है, और वाई के पास प्रिंटर है, तो यदि वो वाई के पास ले जाना चाहता है तो एक्स अपनी रिपोर्ट सेव कर सकता है हार्ड ड्राइव में, कागज़ के टुकड़े पे, स्कैनर पे या फ्लॉपी डिस्क। तो देखिए उसे अपनी रिपोर्ट सेव करके या किसी चीज़ में सेव करके वाई के पास ले जानी होगी, तो उसे मेमोरी की ज़रूरत पड़ेगी, जो स्टोरेज डिवाइस है, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस की यहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी। तो फ्लॉपी डिस्क फ्लॉपी डिस्क का यूज यहाँ पर कर सकता है। तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, डाटा इनपुट करने के लिए बार बार प्रयोग में आने वाले हार्डवेयर का भाग क्या कहलाता है? तो देखिए सबसे अधिक जो यूज होने वाला हार्डवेयर का जो पार्ट है वो कीबोर्ड है, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि को स्क्रीन या मॉनिटर भी कहते हैं। तो देखिए जो डिस्प्ले है उसको हम स्क्रीन या मॉनिटर भी कहते हैं यहाँ पर, तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, ट्रैक बॉल का एक उदाहरण है। तो देखिए जो ट्रैक बॉल है वो एक पॉइंटिंग डिवाइस का एग्जाम्पल है, तो सी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, इंफॉर्मेशन इनपुट करने के लिए आप माउस को यूज करते हैं। तो देखिए हमें कोई इन्फॉर्मेशन इनपुट करनी है तो हम उसके लिए माउस जैसे इनपुट डिवाइसेस का यूज़ करते हैं, तो बी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि माउस के दाएँ बटन पर क्लिक करने से क्या दिखाई देता है? तो देखिए माउस के दाएँ बटन, जो दाईं तरफ बटन होता है उस पर क्लिक करने पर एक विशेष प्रकार का मेनू दिखाई देता है, तो बी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। तो देखिए जो स्कैनर है वो एक इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है, तो सी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, कंट्रोल व शिफ्ट किस प्रकार की कुंजियाँ हैं? तो देखिए जो कंट्रोल व शिफ्ट, जो शिफ्ट की कीज़ हैं ये मॉडिफायर कीज़ होती हैं, तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्हीं को हम कॉम्बिनेशन कीज़ के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस तरह के वर्ग में कीबोर्ड शामिल होगा? तो देखिए जो कीबोर्ड है वो इनपुट डिवाइसेस टाइप का होता है, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो कीबोर्ड है वो किस कैटेगरी में आएगा, इनपुट डिवाइसेस में। नेक्स्ट देखिए, आउटपुट डिवाइस का प्रयोग करके आप कर सकते हैं। तो देखिए आउटपुट डिवाइस का यूज करके हम डाटा व्यू या प्रिंट कर सकते हैं, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर के लिए ग्राफिकल इमेज और पिक्चर निम्न में से कौन डाल सकता है? तो स्कैनर की सहायता से हम डालते हैं, तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि कर्सर की मौजूदा स्थिति के बाईं ओर के एक करेक्टर को डिलीट करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए कर्सर के बाईं ओर का करेक्टर यदि हमें डिलीट करना है तो हम बैक स्पेस का यूज करते हैं, और राइट साइड का यदि हमें डिलीट करना हो दाईं तरफ का, तब हम डिलीट की का यूज करते हैं। तो यहाँ पर हमें बाईं ओर का मिटाना है तो उसके लिए हम बैक स्पेस का यूज़ करेंगे, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, किन कुंजियों से नंबर जल्दी टाइप किए जा सकते हैं? तो जो न्यूमेरिक कीपैड होता है उसकी सहायता से हम जो नंबर है वो जल्दी टाइप कर सकते हैं, तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, का प्रयोग हाथ से लिखे या मुद्रित टेक्स्ट को डिजिटल इमेज बनाने के लिए किया जाता है जिसे मेमोरी में स्टोर किया जा सकता है। तो देखिए स्कैनर का यूज करके जो है हम वो डिजिटल इमेज बनाने के लिए किया जाता है, तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, मॉनिटर के डिस्प्ले आकार को कैसे मापा जाता है? तो देखिए जो मॉनिटर होता है उसके डिस्प्ले आकार को हम डायगोनली मापते हैं, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, मॉनिटर का रेजुलेशन जितना अधिक हो, तो मॉनिटर का रेजुलेशन जितना अधिक होता है पिक्सल भी जो है उतने ही अधिक होंगे, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, सबसे ज़्यादा प्रयोग में आने वाली पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो माउस है, तो डी ऑप्शन इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, माउस के दो मानक बटनों के बीच स्थित व्हील का क्या प्रयोग होता है? तो देखिए जो माउस के दोनों बटनों के बीच में जो व्हील होता है उसका यूज हम स्क्रॉल करने के लिए, स्क्रीन को ऊपर नीचे करने के लिए करते हैं, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, वॉइस डाटा को शब्दों में इंटरप्रेट कर सकता है जिसे कंप्यूटर समझ सकता है। तो देखिए जो स्पीच रिकॉग्नाइजेशन सॉफ्टवेयर होता है वो वॉइस डाटा को शब्दों में इंटरप्रेट कर सकता है, तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्पीच रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट देखिए, जब तक कंप्यूटर हस्तलेख को न पहचान ले तब तक इनपुट डिवाइस को सूचना को डिजिटाइज करना होगा, तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Okay, thank you.